हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Vitamin B complex vitamin का एक ग्रुप है जिसमें आठ अलग अलग तरह के वाटर सोल्यूबल विटामिन होते हैं जो पानी में घुल जाते हैं। इसी कारण से विटामिन पेशाब तथा पसीने के साथ शरीर से बाहर निकल जाते हैं। अगर vitamin B complex शरीर से ज़्यादा मात्रा में बाहर निकलने लगे या डाइट में विटामिन सही मात्रा में नहीं लिया जाए तो इन विटामिन बी की कमी हमारे शरीर में हो जाती है, जिसे हम vitamin B complex deficiency कहते हैं। Vitamin B complex के नामों को अगर हम जानें क्या क्या इसके नाम होते हैं, तो विटामिन B1 जिसे thiamine कहते हैं, vitamin B two riboflavin, vitamin B three niacin, vitamin B five pantothenic acid, vitamin B six, vitamin B seven जिसे biotin कहते हैं, B9 folic acid तथा विटामिन B12 जिसे cobalamin, साइनोकोबालामिन, मिथाइलकोबालामिन अलग अलग आदि नामों से जानते हैं। यह हमारे लिए कैसे फायदेमंद है? तो विटामिन बी हमारे शरीर को स्वस्थ तथा एक्टिव रखने में मुख्य भूमिका निभाते हैं। यह हमारे शरीर में एनर्जी लेवल, ब्रेन फंक्शनिंग तथा cell metabolism इन सभी को मेंटेन करता है। Vitamin B one, B two, B three, B five तथा B6 खाए हुए खाने को एनर्जी में बदलते हैं और हमें पूरे दिन एनर्जी देते हैं। विटामिन B7 तथा B9 metabolism तथा सेल डिवीजन को रेगुलेट करते हैं, जिस कारण से वेट मैनेजमेंट में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। किसी भी वजन घटाने या बढ़ाने का जो प्रोसेस है उसमें यह विटामिन अहम भूमिका निभाते हैं। विटामिन B7 skin को हेल्दी रखता है। विटामिन B5 skin में नमी प्रदान करता है, जिससे कि त्वचा खिली खिली दिखाई देती है। विटामिन B6 तथा विटामिन B12 मुख्य रूप से मस्तिष्क तथा नसों की हेल्थ पर कार्य करते हैं। यह याददाश्त तथा मूड को रेगुलेट करने का कार्य करते हैं। विटामिन B6 तथा B9 RBC red blood cell के प्रोडक्शन में मदद करते हैं, जो ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट का काम करती है। प्रत्येक सेल पर अगर प्रॉपर मात्रा में ऑक्सीजन पहुंचेगी तो हमारी बॉडी हेल्दी रहेगी। अब इनके फंक्शन जानकर जान लेते हैं इसके क्या क्या सोर्सेस है, इसको कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो जो मुख्य सोर्स है उसमें दूध, चीज़, बादाम, अखरोट, हरी पत्तेदार सब्जियां, सभी तरह के धान जैसे चावल, गेहूं, मक्की, इसके अलावा दाल, सोयाबीन, आलू, रतालू, तरबूज, फलों में केला, संतरा तथा जो भी सिट्रस फूड है वे सभी, और नॉन वेजिटेरियंस के लिए अंडा, मीट, चिकन, फिश, यह सभी vitamin B complex के मुख्य सोर्सेस है। इनको लेकर आप अपने शरीर में vitamin B complex की कमी को दूर कर सकते हैं और हमारे शरीर में इनकी मात्रा को भी स्थिर रखते हैं। तो दोस्तों, यह पूरी जानकारी थी vitamin B complex के बारे में, जिसको आपको जानना बहुत ज़्यादा आवश्यक है और इसके लिए मुझे आपके काफ़ी कमेंट भी मिले थे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई दवा नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।